प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो अपने कर रहे थे फिजिक्स का चैप्टर नंबर सात और आज अपने पार्ट नंबर इसका सत्रह करने जा रहे हैं, ठीक है। कल का सोलह ही लिखा हुआ है, सत्रह नंबर पार्ट अपने आज इसका करने जा रहे हैं। तो सत्रह नंबर पार्ट में आज जो अपना टॉपिक है वो टॉपिक का नाम है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही आयताकार धारावाही लूप पर बल व बल आघूर्ण। यानी कि एक आयताकार लूप है अपने पास। जैसे आपने कुंडली कहा था ना, कुंडली वो वृत्ताकार थी, अब आयताकार कुंडली कह सकते हो आप। लूप वो होता है, देखो कुंडली और लूप में फर्क क्या है, लूप भी एक तरह की कुंडली होती है लेकिन उसमें एक ही फेरा होता है, ठीक है। लेकिन जो कुंडली होती है उसमें बहुत सारे फेरे होते हैं। लूप एक तरह की कुंडली है, बस उसमें फेरा एक होता है। तो उसी तरीके से अपने एक मान लो आपने क्या किया हुआ है, यहाँ पर ये जो A B C D green colour में आपको दिख रहा है, ये एक आयताकार लूप है। मतलब आपने एक तार ले ली और उस तार को ऐसे आयताकार रूप में मोड़ दिया है, ठीक है, आयताकार रूप में मोड़ा है और इस आयत की लंबाई एल है और चौड़ाई इसकी बी है, ठीक है। अब इस आयताकार लूप में आप आई धारा प्रवाहित करवा रहे हो, किसी न किसी तरीके से इसमें क्या कर रहे हैं, अपने आई धारा प्रवाहित करवा रहे हैं और आई धारा प्रवाहित करवा के इसको एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी यहाँ पर लगा हुआ है, ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी है यहाँ पर, तो इसमें इसको रख दिया। तो अब जब धारावाही है लूप है तो धारावाही लूप पर चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा, क्योंकि खुद का चुंबकीय क्षेत्र होगा उसका तो बल लगेगा ही इस पर। तो अब इस पर बल कैसे लगेगा, कौन सी दिशा होगी बल की और बल आघूर्ण लगेगा इस पर, तो वो बल आघूर्ण कैसे लगेगा, उसका फॉर्मूला क्या है, ये सारी चीजें अपने इसमें पढ़ने जा रही हैं। तो एक बार तैयार हो जाओ आप, कौन से फ्लेमिंग का बाएँ हाथ का रूल ले लो, चाहे आप दाईं हथेली का नियम और चाहे आप क्रॉस प्रोडक्ट वाला, मैं तो कहता हूँ क्रॉस प्रोडक्ट वाला नियम लगाया करो, सब जगह आराम से अप्लाई होता है, ठीक है। तो यहाँ आपका वो नियम सारे अप्लाई होंगे, तो एक बार उनको तैयार करके बैठना आप, फिर समझ आएगा टॉपिक क्या है। चित्रानुसार माना एक एबीसीडी आयताकार लूप है जिसकी लंबाई एल चौड़ाई बी है, इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, तो इसे एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में रखा गया है। अब ये देखो ये लूप रखा कैसे आपने, ये समझ लो आप कि ये चुंबकीय क्षेत्र आपका ऐसे ही लगा हुआ है यहाँ पर। अब ये एक चीज तो ये कि ये एन और एस यहाँ पर क्या है, एन और एस यहाँ पर दो चुंबक रखे हुए हैं। देखो एक समान, जैसे आप विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करते थे ना, एक समान विद्युत क्षेत्र, तो उसमें आप देखो क्या करते थे बच्चों, उसमें अपने एक धनात्मक प्लेट रख देते थे और एक यहाँ पर ऋणात्मक प्लेट रख देते थे। पॉजिटिव और नेगेटिव जोन के बीच में एक समान चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी विद्युत क्षेत्र बन जाता था। अब एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए एक साइड अपने एक बड़ी, बहुत बड़ी चुंबक लेके उसका एन सिरा रख देते हैं और एक साइड उसका एस सिरा रख देते हैं, तो बीच में जो बनता है वो एक समान चुंबकीय क्षेत्र बनता है। यह नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे कैसे बनता है, ठीक है।
अब आपने जो कुंडली यहाँ पर रखी हुई है, देखो आप इसको एक कुंडली मान सकते हो, जैसे बुक है तो इसके चारों तरफ वैसे ही अंदर से खोखली है, मान लो इसको काट दो आप ऐसे, ठीक है, तो ये एक आयताकार लूप बन जाएगा। अब आपने इसको यहाँ बीच में रख रखा है, चाहे ऐसे देख लो, आ, ऐसे देख लो, ऐसे रखा हुआ आपने, ये ऐसे भी हो सकती है, किसी कोण पर टेढ़ी भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, किसी मर्जी तरीके से आप ऐसे मान लो भी इसको ऐसे बीच में कहीं पे रखा है, टेढ़ा रख सकते हो, अपने टेढ़े वाले केस लेंगे वैसे तो, लेकिन यहाँ पर आप समझने के लिए ऐसे मान सकते हो भी ऐसे रखी हुई है बुक, चुंबकीय क्षेत्र ऐसे लगा हुआ है, ऐसे इसमें से चुंबकीय बल रेखा ये वाली गुजर रही, समझ आई भी, दो चुंबक, एक एन सिरा है इधर, एस सिरा इधर, और बीच में आपने कुंडली रख दी। तो अब देखो होगा क्या इस पर, ठीक है, तो अब होगा क्या कि ये जो कुंडली है या ये जो लूप है आपके पास, इस लूप को अपने चार तारों से मिलकर बना मान सकते हैं। ये किससे बना है, चार तारों के टुकड़ों से बना हुआ है। एक ए बी टुकड़ा है, एक बी सी टुकड़ा है, एक सी डी टुकड़ा है और एक डी ए टुकड़ा है, ठीक है। चार तार के टुकड़े हैं, मतलब चार तारों से मिलकर बना हुआ है। अब तार पर आपने बल की दिशा निकाल रखी है, तार के लिए बल की दिशा कैसे निकालते, तो जब चार टुकड़े हैं तो क्या है, चार ही इस पे बल लगेंगे और चारों बलों की दिशाएँ अपने को देखनी पड़ेंगी और चारों बलों के मान देखने पड़ेंगे। समझ आई बात? <clears throat> तो अब सबसे पहले आप कह सकते हो कि चुंबकीय क्षेत्र बी तार के, तार की, सॉरी तार की नहीं, लूप की, लूप की प्रत्येक भुजा पर बल लगाएगा, प्रत्येक भुजा पर बल लगाएगा। अतः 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 आप कह सकते हो हर एक भुजा में अपने बल निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले ए बी भुजा पर बल, ए बी भुजा या इसको तार पर कह सकते हो, ए बी भुजा या ए बी तार पर बल, ठीक है, इस पर बल निकालते हैं अपने। तो अब देखो बल का जो सूत्र होता है, इस भुजा पर अपने लगने वाला बल मान देते हैं, अभी एफ वन वेक्टर है और वो है आई वन, इसकी लंबाई कितनी है, एल है। ये आयताकार है तो ये एल लंबाई है, ये भी एल लंबाई है, ये बी चौड़ाई है स्मॉल बी, तो ये भी स्मॉल बी चौड़ाई है, समझ लेना आपने, ठीक है। तो I L cross B, ठीक है, या इसको अगर अपने वैसे लिखें मैग्नीट्यूड फॉर्म में, यानी ओनली परिमाण लिखें इसका, तो वो आ जाएगा I L B sine theta, ठीक है, I L B sine theta. तो अब देखो आप यहाँ पर एक चीज कि इस बल की दिशा कौन सी होगी, सबसे पहली बात ये, ठीक है। तो दिशा निकालने के लिए एल क्रॉस बी लगाओ आप। तो एल क्रॉस बी अपने इस भुजा के लिए लगाएँ तो एक चीज आप याद रख लो, ये इस लूप का आगे वाला हिस्सा है, मतलब आपने ऐसे रख रखा है ना, तो ये फ्रंट साइड है इसकी, और ये पीछे वाला हिस्सा है जो बैक साइड रहेगी है इसकी, समझ आई। ये ऊपर वाली है और ये नीचे वाली, ऐसे थ्री डी में मानना है इसको, तभी मैंने टेढ़ा बनाया थोड़ा, ये थ्री डी में बना हुआ है, ऐसे ऐसे पड़ा हुआ है यहाँ पर। तो आगे वाला भाग इसका ये वाला है, सी डी भाग है जो, ठीक है, तो ये पीछे वाला है। तो अपने को तो क्या देखना है, धारा की दिशा देखो, और धारा की दिशा देख के और बी की दिशा देखो, और दोनों में धारा की दिशा की तरफ अंगुलियाँ रखो और बी की तरफ मोड़ दो, क्योंकि एल की दिशा धारा की दिशा में ही होती है। तो अब इस ए बी लूप के लिए आप दिशा निकालो, सबसे पहले क्या होगी, खुद निकाल के देखो, वीडियो पॉज करके मैं तो बता ही दूँगा, तो मैं भी बताता हूं। देखो ये किसकी दिशा है, आई की या एल की, और बी की दिशा है इधर वाली, ठीक है ना। बी की दिशा क्या है, इधर वाली। ये किसकी दिशा है, आई की दिशा है, ऊपर वाली, ये वाली आई या एल की, और इधर बी आपका लगा हुआ है तो ये बी की दिशा है, ऐसे कैप वाली दिशा कर रहे हो। तो L cross B, L cross B, ठीक है, एल की तरफ उंगलियाँ रखनी है या आई की तरफ उंगलियाँ, और बी की तरफ मोड़ देना है। तो जो आपका क्या है, बल है, ऐसे अंदर की ओर आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहां पर अंदर की ओर बल लगा देता हूं, यहां पर ऐसे, यहां पर F1 बल है जो इसकी दिशा आ रही है तल के लंबवत अंदर की ओर, तल के लंबवत अंदर, ठीक है। अब इस बल का अपने मान निकाल दे तो आप ये देखो L और B, L आपका ऐसे था, B ऐसे था, तो दोनों के बीच 90 डिग्री का कोण बन रहा है, तो यहाँ थीटा यहाँ पर क्या है, 90 डिग्री है, तो F1 आपका हो जाएगा I L B, और इसकी दिशा क्या आ रही है, तल के लंबवत अंदर की ओर, ये आ गई, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, अपने इस बी सी भुजा की बात करते हैं। तो बी सी भुजा या तार पर बल, तो बी सी भुजा या तार पर बल। अब आप कहोगे कि सर कुछ निकल तो नहीं रहा यहाँ से, एक बार आप चारों भुजाओं पर बल निकालो तो F2 vector जो आ जाएगा ये आ जाएगा आई, यहाँ पर बच्चों B क्रॉस B आएगा, क्योंकि इस वाले भाग की जो बी सी भाग की लंबाई है वो इस B के बराबर है, मतलब ये चौड़ाई है आयत की, ठीक है। तो चौड़ाई B क्रॉस B आ जाएगी, तो F2 vector is equal to I B B sine theta.
ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देखो कि इस बी और बी के बीच कौन देखना है, स्मॉल बी और कैपिटल बी के बीच। तो अब देखो आ, ये वाला भाग है, अब आपका ये फ्रंट साइड है, ठीक है, ये फ्रंट साइड है कुंडली की आ, या लूप की। तो अब ये मतलब आगे की तरफ आ रहा है, मतलब ऐसे आपने कुंडली रखी हुई है तो धारा आपकी आगे की तरफ आ रही है पीछे से। तो ये वाली दिशा किसकी हो जाएगी आपके पास, आई की, और ये आपके पास बी की दिशा हो जाएगी, ठीक है ना। भाई ये क्या है, पीछे वाला भाग है और ये आगे वाला भाग है। बी पॉइंट आपका तल के लंबवत पीछे है और ये फ्रंट साइड में है। तो आपका बी से सी, मतलब कि जो आपके पास करंट है बी से सी की तरफ आ रहा है, ये बी है, ये सी भाग है आगे की तरफ, और जो आपका चुंबकीय क्षेत्र है वो ऐसे लग रहा है। समझ आई बात? चुंबकीय क्षेत्र आपका ऐसे लग रहा है, ये चुंबकीय क्षेत्र ब्लैक वाला, और ये आपके पास क्या है, ये बीसी भाग। तो आई क्रॉस या एल क्रॉस बी, तो एल क्रॉस बी करेंगे, एल की तरफ अंगुलियां रखो, बी की तरफ मोड़ो, तो बल आपका ऊपर की ओर लग रहा है। तो दूसरा जो बल आएगा वो आपका ऐसे लगेगा एफ टू वेक्टर जो आपका है ऊपर की ओर, ठीक है। और यहां पर भी आप देखो कि स्मॉल बी और कैपिटल बी के बीच का कोण, स्मॉल बी आपका आगे की तरफ आ रहा था और कैपिटल बी आपका इधर है, स्मॉल बी आपका ऐसे आ रहा था और ये इधर है, तो जो दोनों के मध्य कोण है 90 डिग्री। तो यहाँ थीटा क्या है, एफ टू वेक्टर हटा दो यहाँ से, थीटा 90 डिग्री है, तो एफ टू का मान हो जाएगा आई बी बी, और ये हो जाएगा बल इस पर लग रहा है ऊपर की ओर, कौन सी दिशा में लग रहा है, ऊपर की ओर बल लग रहा है इस पर। बिल्कुल इसी तरीके से अगर मैं सी डी भुजा पर बल, सी डी भुजा या तार पर बल, तो सी डी में देखो क्या है, ये वाला बल था तल के लंबवत अंदर की ओर था। तो अब सी डी में अगर मैं इन दोनों की तुलना करूं तो यहां से आपको बल की जो दिशा है उसको निकालने की आवश्यकता ही नहीं रहेगी, ठीक है, आपको रूल लगाने की आवश्यकता ही नहीं रहेगी, क्योंकि दोनों तारों में अगर विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो बल की दिशा भी विपरीत होगी। लेकिन फिर भी आपकी तसल्ली के लिए बल की दिशा निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे देखो, आ, आई की दिशा इसमें नीचे की ओर है और जो आपका बी है वो इधर है, ठीक है। तो आई की दिशा नीचे की ओर, बी आपका इधर, ठीक है। तो आई की दिशा नीचे की ओर, बी आपका इधर, तो यहां पर जो बल आएगा देखो I cross B, I cross B तो बाहर की ओर आ जाएगी, ठीक है। तो ये वाला जो बल होगा ना, ये आपका ऐसे आएगा एफ थ्री वेक्टर, तो इसकी दिशा, और इसमें एक चीज और देख लो आप कि आई आपका ऐसे जा रहा है और बी आपका ऐसे, तो फिर से 90 डिग्री का कोण है, ठीक है। तो आपके पास क्या आ जाएगा, F three vector is equal to I एल क्रॉस बी, क्योंकि इस भाग की लंबाई भी कितनी है, एल है, तो एफ थ्री आपके पास क्या आ जाएगा, I L B sine theta, और थीटा यहाँ पर 90 डिग्री है, तो F three is equal to I L B, और इसकी जो दिशा है तल के लंबवत बाहर की ओर है, तल के लंबवत बाहर की ओर है। समझ आई बात। अब बिल्कुल इसी तरीके से डी ए भुजा पर बल, डी ए भुजा पर बल या तार पर बल, तो डी ए आपकी क्या है, देखो डी भाग आप तल से लंबवत बाहर की ओर है और ये तल के अंदर है, मतलब ये ऐसे है, ये डी है तो इसके पीछे वाला ये क्या है, ए है यहाँ पर, तो इस भाग पर बल। तो अब देखो धारा इसमें आगे से पीछे की ओर जा रही है, मतलब ऐसे जा रही है धारा, ठीक है, और बी आपका इस तरीके से लगा हुआ है। तो सबसे पहले तो एंगल देख लो 90 डिग्री का है, और अब जो आपको क्या है, इसका बल निकालना है, तो बल इसमें कैसे आएगा आपके पास, देखो ये वाली क्या है, अंदर की ओर जा रही है धारा की दिशा आई, तो आई आपका इधर है और ये आपका बी है, तो I cross B, I cross B, तो ये नीचे की ओर अंगूठा जा रहा है आई क्रॉस बी करने पर, तो जो आपका बल चौथा आ जाएगा वो ऐसे लगेगा एफ फोर वेक्टर, ठीक है। और इस बल का मान क्या होगा, अब इस भाग की लंबाई बी है तो एफ फोर वेक्टर बराबर आई बी क्रॉस बी, ठीक है। तो F four I B cross B करना है तो एफ फोर बराबर I B B sine theta, theta यहाँ पर 90 डिग्री है तो एफ फोर बराबर आई बी बी नीचे की ओर, डायरेक्ट नीचे की ओर लग रहा है जो बल है, ठीक है। अब टोटल बल अगर अपने बात करें, चारों भुजाओं पर बल आ गया, तो इस पर लगने वाला जो कुल बल है, लूप पर लगने वाला कुल बल, कुल बल है, तो वो देखो क्या हो जाएगा आपके पास, एफ वेक्टर बराबर F one vector plus F two vector plus F three vector plus F four vector, ठीक है। ये हो जाएगा चारों का सदिश योग होगा, ठीक है। अब देखो चारों बलों का सदिश योग करना है तो आप ये देखो कि एफ वन और एफ थ्री, एफ वन ये वाला और एफ थ्री ये तल के लंबवत अंदर की ओर है और ये बाहर की ओर है, लेकिन दोनों के देखो एफ वन का मान आपके पास I L B है और एफ थ्री का मान भी I L B है, लेकिन दोनों की दिशा विपरीत है, तो इस कारण इस बल का मान I L B और इसका मान माइनस I L B यहाँ पे लिखूंगा मैं, ठीक है, ये हो जाएगा। ये माइनस दिशा के कारण ही आया है। अगर आपको ऐसे लग रहा है कि सर आप दिशा कैसे ले रहे हो यहाँ पर, तो थीटा तो आपने सॉल्व कर ही दिया, इस क्रॉस प्रोडक्ट को सॉल्व कर दिया, वैसे ये नेगेटिव मैं दिशा के कारण यहाँ पर ले रहा हूँ। समझ आई बात। और F2 और F4, F2 का मान आपके पास आई बी बी ऊपर की ओर आ रहा है और F4 आपका आई बी बी नीचे की ओर आ रहा है, मतलब ये दोनों की दिशा भी क्या है, F2 और F4 की विपरीत है। तो ये क्या हो जाएगा, प्लस आई बी बी और माइनस आई बी बी, तो चारों बल एक दूसरे से कैंसिल होके जो इस पर परिणामी बल है जीरो होगा। मतलब आयताकार लूप पर लगने वाला परिणामी बल जीरो होता है, शून्य होता है। ठीक है, तो जब भी आपको याद रखना है किसी आयताकार लूप को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखोगे तो उस पर लगने वाला बल है वो क्या होगा, जीरो होगा बच्चों। अब बल जीरो हो गया तो मतलब बल का तो कोई मान ही नहीं आया, तो मतलब जहाँ पर बल जीरो होता है वहाँ पर बल आघूर्ण लगता है। जैसे कि आपने चैप्टर नंबर फर्स्ट में पढ़ा था कि वहाँ पर ऐसे आपने एक द्विध्रुव लिया हुआ था, तो द्विध्रुव पर एक बल क्यू ई इधर लग रहा था और एक इधर लग रहा था क्यू ई, ये दोनों बल क्या है एक दूसरे की विपरीत दिशा में थे, टोटल बल यहाँ पर जीरो था, लेकिन ये दोनों बल एक इधर खींच रहा और एक इधर, तो द्विध्रुव इसके प्रभाव में नीचे आएगा और इधर से ऊपर, मतलब ऐसे घूमेगा। ठीक है, तो अब बिल्कुल ही वैसी चीज यहाँ पर होगी। आप देखो कि अगर मैं बात करता हूं इस ऐसे, मान लो ऐसे आपने ये वाली आयताकार कुंडली रख रखी है, तो इसके ऊपर और नीचे वाले बल तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, जितना इधर लग रहा है उतना इधर लग रहा है। ठीक है, अब दूसरे बल कैसे लग रहे हैं, एक बल तो आपका ऐसे लग रहा है, ठीक है, एक बल तो आपका ऐसे लग रहा है, ये तल के लंबवत अंदर की ओर, मतलब आपकी जो कुंडली है मान लो ऐसे है, और एक ऐसे लग रहा है, अंदर बाहर ऐसे ही होगा। मान लो अगर आपने ऐसे तल ले रखा है ऐसे, तो एक तल के लंबवत अंदर की ओर लग रहा है और एक बाहर की ओर। तो अब इसको अगर मान लो एक सिरे से यहाँ से पकड़ के खींचे और एक बंदा इसको पीछे खींचे, तो ये वाली जो बुक है ये आपकी जो एक आगे से खींच रहा है एक इधर से खींच रहा है, तो ये इस तरह से घूमना स्टार्ट कर देगी। ठीक है, इस तरह से क्या होगी, घूमना स्टार्ट कर देगी। तो अपने कह सकते हैं कि आयताकार लूप को जब अपने एक समरूप चुंबकीय क्षेत्र में रख देते हैं तो उस पर एक बल युग्म काम करता है, बल युग्म, और ये बल युग्म इसको घुमाने का काम करते हैं, यानी F3 और F1 जो बल होंगे वो बल युग्म है, यहाँ पर जोड़ा है बलों का। ये दोनों बल एक दूसरे की विपरीत दिशा में है लेकिन लग किनारों पर रहे हैं, तो इस कारण क्या है कि <clears throat> इन दोनों बलों के प्रभाव में ये जो आयताकार लूप है ये यहाँ पर घूर्णन करेगा और उस घूर्णन से यहाँ पर बल आघूर्ण उत्पन्न होगा।
ठीक है ना, बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। तो अतः अपने कह सकते हैं कि यहाँ पर जो आयताकार लूप है इसकी रेखीय गति नहीं होती कोई भी, यहाँ पर इसकी घूर्णन गति होती है। ये सारी बातें आपको नोट्स में लिखी मिल जाएंगी। समझ आई बात? इसको समझाने के लिए आपको बता रहा हूं मैं, तो एक बार इतना कर लो, फिर अपने बल आघूर्ण का फॉर्मूला निकालते हैं बच्चों। तो देखो बच्चों, <clears throat> बल आघूर्ण निकालना है अपने को, तो बल आघूर्ण के लिए क्या चाहिए अपने, यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है कि चित्र से स्पष्ट है कि F1 और F3 एक बल युग्म का निर्माण करेंगे, वह यह बल युग्म लूप को घुमाने का कार्य करेगा। अतः यहाँ लगने वाला बल आघूर्ण जो होता है, बल आघूर्ण टो, टो क्या होता है, किसी एक बल का परिमाण, क्योंकि दो समान बल घुमाते हैं तो उसमें से किसी एक बल का परिमाण लिख लो और साथ में दोनों बलों के मध्य लंबवत दूरी। अब देखो ये जो दोनों बल हैं, अगर मैं इसके बीच सीधी दूरी की बात करूं तो ये सीधी दूरी आपकी इस दूरी के समान ही होगी, इस बी सी के समान, ठीक है। तो ये सीधी नहीं है, लंबवत दूरी नहीं है, सीधी दूरी है। तो ये दूरी बी के समान लिखी हुई है, और ये पॉइंट मैंने बी और सी क्यों लिखे हैं, क्योंकि बी सी के समान ही है ये। ये दोनों बल आप चाहे किसी भी पॉइंट पे निकाल लो, चाहे इस पॉइंट पे निकाल लो, इस पॉइंट पे भी ये बल ऐसे ही लगेंगे, इस बी और सी पे निकाल लो तो इस पॉइंट पे भी ये दोनों बल एक तल के लंबवत बाहर की ओर एक अंदर की ओर लगेगा। तो तभी इनकी यहाँ पर आपकी बुक में तुलना की हुई है बी और सी से, ठीक है, क्योंकि बी सी के बराबर ही लंबाई है तो बी और सी मान लिया। अब अपने को इन दोनों के मध्य लंबवत दूरी चाहिए, लंबवत मतलब 90 डिग्री वाली दूरी लंबवत। तो अपने लंबवत दूरी निकालने के लिए क्या करते हैं, यहां से लंब डालते हैं और यहां पर इस रेखा को ऐसे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये यहां पर बी और बुक में जो इसका नाम दिया हुआ है वो आपके पास है क्यू, ठीक है, बी बी क्यू और सॉरी ओ दिया हुआ है, ठीक है। तो अब लंबवत दूरी इसमें से कौन सी है आपके पास, देखो इस बल को सीधा अगर अपने यहाँ पे लेके आए तो ये वाली दूरी लंबवत दूरी है दोनों के बीच सीधी, मतलब कि ये 90 डिग्री वाली दूरी कौन सी है, ये वाली। तो यहाँ पर जो बल के बीच की दूरी क्या आ जाएगी, ओ सी हो जाएगी। अब इस ओ सी का मान निकालना अपने को, तो मान निकालने के लिए सबसे पहले कोण पता होना चाहिए अपने को। तो यहाँ पर ये जो बी सी है, आपकी कुंडली क्या है, अपने मान लिया कि बिल्कुल ऐसे 90 डिग्री पर ना होके थोड़ी सी टेढ़ी रखी हुई है, ठीक है, थोड़ी सी टेढ़ी रखी हुई है। तो जो अब मान लो आपने जैसे मान लो ऐसे रख रखी है, अब ये आपकी कुंडली है, ठीक है। तो अब कुंडली या तो ऐसे रख लो या ऐसे रख लो, जैसे मर्जी रख लो, थोड़ी सी टेढ़ी रखनी है आपको, बिल्कुल ऐसे सीधी नहीं, क्योंकि ये तो 90 डिग्री वाली कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। आपको क्या करना है, थोड़ा सा टेढ़ा करना है कुंडली को। तो अब आप देखो कि इस कुंडली का अगर मैं एरिया वेक्टर कहूं या क्षेत्रफल सदिश कहूं, तो इस कुंडली या लूप का जो सदिश एरिया वेक्टर होगा या सदिश जो इसका क्षेत्रफल सदिश होगा वो इस कुंडली के तल के लंबवत ऐसे होगा। और आप देखो जो बी वेक्टर आपका ऐसे जा रहा है, ठीक है, तो इस ए को मैं आपका यहाँ पर दिखा रहा हूं ऐसे, ये ए वेक्टर आपका अगर थ्री डी में देखना चाहो तो ऐसे होगा इस कुंडली के तल के लंबवत, और ये बी वेक्टर है। मान लो ऐसे आपने, अगर मैं इसको उठा के ऐसे यहाँ पर रख दूं तो ये जो आपका बोर्ड का तल है ये तो बी वेक्टर और ये ए वेक्टर है, ठीक है। तो बी वेक्टर और ए वेक्टर के बीच का, ये बी वेक्टर है और ये ए वेक्टर है, इन दोनों के बीच का जो कोण है वो अपने थीटा मान लेते हैं, थीटा मान लेते हैं कोण, ठीक है। अब आप कहोगे सर ए वेक्टर का ऐसे आ गया, तो ए वेक्टर का भी इसमें आगे यूज आएगा। कोण वैसे अपने निकाल ही नहीं सकते थे। यहाँ पे अगर आप याद रखना चाहो तो थीटा यानी कि कुंडली के, कुंडली नहीं लूप के क्षेत्रफल सदिश ए वेक्टर व बी वेक्टर के मध्य कोण है जो यहाँ पर थीटा है, ठीक है। यानी कुंडली आपने कितना कोण बना के रखी हुई है वो है। तो अब ये कोण थीटा है तो ये वाला जो कोण है ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, क्योंकि टोटल क्या है, ये लंब है, क्षेत्रफल सदिश क्या होता है, लंब होता है, तो ये 90 माइनस थीटा। अब ये कोण फिर से 90 है तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा, थीटा, क्योंकि 90 माइनस थीटा प्लस 90 प्लस एक्स, अगर इस कोण को एक्स मान लूं तो तीनों 180 डिग्री के बराबर, तो 180 से ये वाले कैंसिल, तो एक्स आपका थीटा के बराबर आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो ये कोण आपका थीटा आ गया, ठीक है। तो अब देखो किसी एक बल का परिमाण, अब मुझे बताओ F1 और F3 दोनों में से किसी एक बल का परिमाण बता दो मेरे को, तो आप कहोगे कि सर I L B और बीच की लंबा दूरी ओ सी आपके पास क्या है, ओ सी है। तो अब त्रिभुज आप ले लो यहां से बी ओ सी से, ठीक है, बी ओ सी से, तो बी ओ आपको क्या है यहां पर बी सी पता है और ओ सी निकालना है, तो ओ सी बटा B C is equal to, अब थीटा के सामने की भुजा होती है लंब और ये होती है कर्ण, तो लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण साइन थीटा, ठीक है। तो ओ सी बराबर बी सी साइन थीटा, तो जो आपके पास आ जाएगा ओ सी बराबर बी सी का मान आपके पास है स्मॉल बी साइन थीटा। अब इसको आप क्या करो, इस समीकरण एक में रख दो, ये दो है तो दो से मान जब आप एक में रखोगे तो जो आपके पास वैल्यू आ जाएगी tau is equal to I L B small B sine theta, और यहाँ पर क्या है कि अगर मैं इसको लिखूं I L और बी को इकट्ठा कर लेता हूं, एल गुणा है ये, ठीक है ना, क्रॉस नहीं है, गुणा है, साइन थीटा। तो ये क्या है, एल इंटू बी, यानी एल लंबाई है आयताकार जो लूप है और बी उसकी चौड़ाई है, तो ये क्या बन जाएगा, क्षेत्रफल। तो मैं इसको यहां पर लाइन लगा के लिखता हूं, टो बराबर आपके पास आ जाएगा I A B sine theta, ठीक है। अब यदि लूप में एन फेरे हों, एन फेरे हों, तो जो आपके पास टो की वैल्यू आ जाएगी N I A B sine theta. भाई एक फेरे पर जो बल लग रहा है या जब आपका एक लूप पर बल लग रहा है वो ये है, तो अगर एन फेरे हैं तो इतना बल लगेगा इस पर, ठीक है, N I A B sine theta. अब देखो एन आई ए बी यहां पर जो आपको दिया हुआ है, इसमें जो टर्म है एन आई ए, ठीक है, यहां N I A is equal to M है, और एम यहां पर क्या है, कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण। अब आप कहोगे कि सर ये क्या होता है चुंबकीय आघूर्ण, तो ये नेक्स्ट चैप्टर में आएगा, एक बार इसको ओनली याद रख लो, ठीक है। एन आई ए को एम लिखते हैं, तो tau is equal to M B sine theta, या इसको वेक्टर फॉर्म में अगर अपने लिखें तो टो वेक्टर बराबर M cross B, tau vector बराबर एम क्रॉस बी से आप क्या कर सकते हो, इसकी वैल्यू निकाल सकते हो। तो ये आपके पास वही आ गया जो आपने टो इज इक्वल टू पहले चैप्टर में पी क्रॉस ई पढ़ा था, तो ये एम क्रॉस बी आ गया। पी वहां पे क्या होता था, द्विध्रुव आघूर्ण होता था, यहां पर चुंबकीय आघूर्ण है, ठीक है। और P E, P cross E पढ़ा था ना वहां पे, तो ई की जगह यहाँ बी आ गया, ई वहां विद्युत क्षेत्र था, यहाँ चुंबकीय क्षेत्र। फॉर्मूले वही बनेंगे, टर्म बदल जाएंगी बस, ठीक है। तो एम क्रॉस बी या एम बी साइन थीटा आपके पास क्या आ जाएगा, चुंबकीय आघूर्ण का मान, सॉरी जो यहाँ पर बल आघूर्ण इस पर लगेगा उस बल आघूर्ण का मान आपके पास आ जाएगा जब एक आयताकार कुंडली या आयताकार लूप को अपने समरूप चुंबकीय क्षेत्र बी में रखते हैं। तो थोड़ा कंफ्यूजिंग लग सकता है ये वाला डायग्राम, थोड़ा कंफ्यूजिंग लग सकता है, लेकिन इसको बना के देखना और थ्री डी में इमेजिन करके देखना, ठीक है। अगर आपको कोई चीज नहीं समझ आती थ्री डी से तो गूगल पर उसको सर्च कर लिया करो, इमेजेस में जाके इमेज सर्च हो जाती है ना, तो वहां पर इस टॉपिक को इंग्लिश में नाम लिख के, इसका इंग्लिश में नाम दिया हुआ आपकी बुक में, तो वो भर के और उसको चेक किया करो कि ये एक्चुअल में कैसे होता है, ठीक है। क्योंकि इतना माथा मैं तो एक बार नहीं मार सकता, भगवान यानी कि मेरे को इतनी फैसिलिटी दे कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा विजुलाइज करके यानी कि डायग्राम के माध्यम से या और समझाऊं। अभी एक बार मेरे पास इतने सोर्स नहीं है, साधन उपलब्ध नहीं है कि मैं ये सारा कुछ कर सकूं, तो खुद आप कर सकते हो। तो ये फॉर्मूला आ गया। अब इसमें स्पेशल केसेज हैं दो, दो स्पेशल केसेज आ जाएँगे। स्पेशल केसेज क्या होंगे? पहला थीटा ज़ीरो डिग्री हो तो टो क्या हो जाएगा? ज़ीरो। यानी कुंडली आपकी जब आपने विद्युत क्षेत्र सॉरी चुंबकीय क्षेत्र के समांतर रख रखी है, ऐसी चुंबकीय क्षेत्र और ऐसी आपकी कुंडली पड़ी हुई है तो उस पर जो क्या होगा, टो ज़ीरो लगेगा। ठीक है, टो क्या हो जाएगा? ज़ीरो, और theta is equal to ninety degree, ये दूसरा केस है, तो टो क्या हो जाएगा? एम बी, ये मैक्सिमम हो जाएगा, ये मिनिमम वैल्यू है और ये मैक्सिमम। तो ये तो आप आदि हो चुके हैं इन चीज़ों के, ये तो आप आराम से कर सकते हो। ठीक है, तो ये इसके क्या है आपके पास आघूर्ण आ गया, बल बल आघूर्ण जो क्या है एक आयताकार लूप पर या आयताकार कुंडली पर लगता है। ठीक है, अब इस चैप्टर की समाप्ति की तरफ अपने बढ़ रहे हैं, काफ़ी टॉपिक कवर कर लिए। आप ये चीज़ देखो कि पिछले जो ये चैप्टर दो तारीख को स्टार्ट किया था, ठीक है, दो को स्टार्ट किया था और आज एक तारीख हो गई है, अट्ठाईस दिन हो गए हैं चैप्टर को, सॉरी छब्बीस दिन हुए हैं। तो छब्बीस दिन में आप देखो कि सत्रह और सोलह तैतीस और चार पांच वीडियो और लगभग सैंतीस अड़तीस वीडियो मैं डाल चुका हूँ। ठीक है, तो बेटा इतनी ही मेहनत होती है मेरे से, इससे ज़्यादा नहीं हो पाती है। तो इस कारण क्या है, मैं आपको मैक्सिमम करवा रहा हूँ। ये चैप्टर बड़ा है, ठीक है ना। और नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आ जाएगा धारामापी, गैल्वेनोमीटर, एमीटर और वोल्टमीटर, तीनों की स्ट्रक्चर पढ़ेंगे अपने। तो वो थोड़ा थ्योरेटिकल टॉपिक है, उसमें इतनी ज़्यादा डेरिवेशन नहीं है, तो वो अपने नोट्स से करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में अपने नोट्स से, ठीक है, क्योंकि उसकी स्ट्रक्चर वगैरह या और मेरे को डायग्राम वगैरह भी उसके मिलेंगे तो वो सारे डायग्राम भी मैं उसमें डाल दूंगा, वो थोड़ा ज़्यादा समझ आ जाता है। जब किसी चीज़ की स्ट्रक्चर समझानी हो ना तो वो नोट से ज़्यादा समझ आती है, तो वो नोट से करवाऊंगा मैं आपको। तो बोर्ड वाली वीडियो ये थी, उसके बाद अपने टॉपिक और डेरिवेशन है दो तीन, तो वो अपने इसी से ही कर लेंगे, बोर्ड पर ही कर लेंगे। तो नेक्स्ट तीन चार जो वीडियोस बनेंगी, सॉरी दो वीडियो बनेंगी, ठीक है, वो आपके नोट से बनेंगे। तो लगभग सेवेंटी परसेंट चैप्टर यहाँ तक हो चुका है, थर्टी परसेंट चैप्टर ये रहा है, ठीक है। तो इसको अच्छे तरीके से करते रहें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.